मैंने सोचा क्यों ना कुछ चटपटा बनाया जाए तो मैं एक कुकर को गर्म करके इसमें आधा चम्मच जीरा, एक बारीक कटे हुए प्याज और मटर डाल के इसे मैं फ्राई कर ली। फिर हल्दी पाउडर, नमक, गरम मसाला पाउडर डाल के मैं इसे थोड़ी देर के लिए भून ली। उसके बाद मैंने इसमें डाला अंडा। अंडा मैं इसमें छः अंडे का प्रयोग की हूँ, आप चाहे तो कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने छः अंडे को तोड़ के इसमें डाल दिया और फिर इसे थोड़ी देर के लिए फ्राई कर लिया। उसके बाद मैं इसमें चावल डाल के और ज़रूरत के हिसाब से पानी डाल के मैं इसका pulao तैयार करूँगी। मैंने यहाँ पे अंडा pulao बनाया है। आपको ये रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ आप लोग मुझे कमेंट करें। Thank you.